हेलो दोस्तों, आज अपन बात करेंगे निवेश। निवेश मतलब investment के बारे में बात करेंगे आज अपन। और investment क्यों ज़रूरी है, निवेश क्यों ज़रूरी है और इसके क्या फ़ायदे हैं, इसके क्या नुकसान हैं, इसके बारे में अपन पूरा आज डिटेल से पढ़ेंगे और बताएंगे भी। और अगर ये टॉपिक अपन को अच्छा लगता है तो भाई लाइक करें और कमेंट करें और ये भी बताएं कि आने वाला वीडियो किस टॉपिक में बनाऊं मैं। तो चलो अपन ज़्यादा टाइम ना लेते हुए सभी लोग लाइक कर दें और साथ में अब इसके बारे में जानेंगे कि निवेश क्यों ज़रूरी है और कैसे इसके कितने बेनिफिट हैं और कहाँ कहाँ निवेश कर सकते हैं अपन, और निवेश करने से अपन को कितने फ़ायदे होते हैं और कितना अपन को कहा जाए तो प्रॉफिट मिलता है, उसके बारे में भी देखेंगे। एक बिल्कुल सिंपल भाषा में आज आपको समझाने वाला हूँ investment के बारे में कि investment किस हिसाब से करना चाहिए और कहाँ करना चाहिए। stockmarket में अपन investment किस हिसाब से कर सकते हैं, कहाँ कर सकते हैं, उसके बहुत सारे फ़ायदे कौन-कौन से हैं। बहुत सारे फ़ायदे हैं लेकिन वो कौन-कौन से हैं वो सब चीज़ मैं आज बताने वाला हूँ आपको। और अगर ये टॉपिक आपको अच्छा लगता है तो भाई सभी लोग लाइक कर देना और कमेंट करके बताना ज़रूर से कि अगला वीडियो मैं किस टॉपिक के बारे में बताऊं। चलो तो अपन देखते हैं कि निवेश क्यों ज़रूरी है। देखो इस सवाल का स, जो सवाल है निवेश क्यों ज़रूरी है या निवेश क्यों करे कोई आदमी, इस सवाल का जवाब देने के पहले अपन ये समझ सकते हैं कि भाई अगर कोई आदमी पचास हज़ार रुपये हर महीने कमाता है और उस आदमी का खर्च जो है तीस हज़ार रुपये हर महीने का है, तो उसकी हर महीने बीस हज़ार रुपये की बचत होती है। ठीक है ना। एक उदाहरण दे के भी समझा रहा हूँ मैं आपको कि बीस हज़ार रुपये की उसकी बचत होती है। पचास हज़ार रुपये कोई आदमी कमा रहा है एक महीने में और तीस हज़ार वो खर्च करता है, फैमिली में बहुत सारे खर्चे रहते हैं, तीस हज़ार रुपये उसके खर्च हो जाते हैं तो बचते हैं बीस हज़ार रुपये। तो वो अगर वो बीस हज़ार रुपये को अगर बचते हैं, अगर उसको निवेश नहीं करेंगे और वो पैसे अगर अपन बचा के रखेंगे, क्योंकि अगर जॉब बाय चांस अगर अट्ठाईस तीस साल की उम्र में लगती है, तीस साल की उम्र में अगर किसी को जॉब लगती है और वो पचास हज़ार रुपये कमा रहा है और पचास पचास साल की उम्र में कहा जाए तो रिटायरमेंट हो जाएगा। पचास साल एक मतलब एक एग्जांपल ले रहे हैं अपन और उसके बारे में बात कर रहे हैं कि अगर किसी की एज तीस साल है और तीस साल में मतलब जॉब लगी है किसी की और वो पचास साल में रिटायरमेंट होने वाला है, तो मतलब वर्किंग जो ईयर है वो बीस साल हो जाएंगे। बीस साल में वो आदमी कितना पैसा कमाएगा और कितना खर्च करेगा और कितना उसके बाद बचत होगी, इसके बारे में अपन देखेंगे। अगर एक एग्जांपल लेके बता रहा हूँ मैं, कोई आदमी तीस साल की उम्र में जॉब लगती है, उसकी जॉब लगती है तो उसकी पहली जो पेमेंट रहती है वो पचास हज़ार।
ठीक है ना? अगर वो महीने का पचास हज़ार रुपये कमा रहा है और तीस हज़ार रुपये उसके खर्च हो रहे हैं और देखेंगे अपन तो तीस हज़ार रुपये खर्च हो रहे हैं तो बच रहे हैं कितने? बीस हज़ार रुपये। तो बीस हज़ार रुपये वो बचाएगा हर महीने हर महीने बीस हज़ार रुपये बचाएगा तो बीस साल तक मतलब पचास साल की एज तक रिटायरमेंट होने के बाद कोई काम नहीं करेगा सामने वाला अगर आदमी तो उसको किस हिसाब से देखेंगे कितना पैसे बच रहा है अगर वो कहीं investment नहीं करेगा तो। अगर देखेंगे अपन तो किसी आदमी की अगर कंपनी में जॉब लगी है तो उसका कहा जाए तो हर साल अगर देखेंगे तो मान लो दस परसेंट के हिसाब से उसको मतलब कंपनी मतलब उसका पैसा जो बढ़ाती है, जो दस परसेंट के हिसाब से मतलब अगर आज पचपन, इस साल पचपन पचास हज़ार रुपये मिल रहे हैं पेमेंट तो अगले साल अगर दस परसेंट कहा जाए तो वो पचपन हज़ार रुपये कहला जाएगा हर महीने का, ठीक है? दस परसेंट के हिसाब से अगर बढ़ रही है सैलरी सैलरी हर साल तो। तो इस हिसाब से अपन कैलकुलेट करेंगे यदि इसमें तो देखेंगे कि एक साल एक साल अगर कोई आदमी पचास हज़ार रुपये सैलरी के हिसाब से कमाता है तो एक साल का उसका जो पेमेंट निकलता है वो छः लाख रुपए कहलाता है। और तीस हज़ार रुपये एक महीने में खर्च कर रहा है वो आदमी मतलब घर में और भी बहुत सारे काम रहते हैं तो तीस हज़ार रुपये उसमें खर्च हो रहे हैं उसके तो जो साल, एक साल में उसका जो खर्च हो रहा है वो तीन लाख साठ हज़ार रुपये हो रहा है, छः लाख में से तीन लाख साठ हज़ार वो खर्च कर दे रहा है। और उसके पास बचत कितनी हो रही है? दो लाख चालीस हज़ार एक साल में। अगर एक साल में दो लाख चालीस हज़ार बचत हो रही है उसके पास में, ठीक है ना? अब अपन देखेंगे नेक्स्ट साल नेक्स्ट साल में मैं कहा जाए तो उसकी सैलरी पचपन हज़ार रुपये हो गई, दस परसेंट के हिसाब से बढ़ गई सैलरी, तो पचपन हज़ार रुपये हो गई तो उस साल उसको एक साल में कितने रुपए मिले? छः लाख साठ हज़ार रुपये उसका पूरा एक साल का एनुअल इनकम कहलानी, ठीक है ना? और उसकी जो खर्चे हैं वो कितना हो रहा है खर्चा? तीन लाख अट्ठासी हज़ार आठ सौ रुपये कुछ खर्चा हो जाएगा उसका कहा जाए तो उसके जो बचत हो रही है उस साल में तो वो कितनी हो रही है? दो लाख इकहत्तर हज़ार दो सौ रुपये करीब निकलती है, ठीक है ना? आप लोग अगर इसको समझेंगे तो निवेश निवेश क्यों ज़रूरी है, investment kyu jaruri hai, इसके बारे में आपको बहुत अच्छे समझ में आ जाएगा। और अगर इस चीज़ का अपन को पीडीएफ वगैरह चाहिए तो आप लोग व्हाट्सअप चैनल के मेरे वहाँ पे बायो में जाके, व्हाट्सअप चैनल बोल रहा हूँ, यूट्यूब चैनल के बायो में जाके अपन वहाँ से WhatsApp channel, WhatsApp group, Telegram channel, Insta, Facebook सभी से जुड़ सकते हैं और वहाँ पर ये पीडीएफ मिल जाएगी आपको। इन सब चीज़ों से जुड़ जाएंगे तो ठीक है ना, वहाँ पर पीडीएफ मिल जाएगी। और अगर आप देखेंगे तो इस हिसाब से अगर बीस साल का कैलकुलेशन करें तो बीस साल में वो आदमी जो है कहा जाए तो उसका जो खर्चा निकाल के उसकी जो बचत देख रहे हैं अपन, वो करीब करीब आ रही है, उसकी बचत जो आ रही है एक करोड़ अठहत्तर लाख नब्बे हज़ार छः सौ तिरानवे रुपये करीब आ रही बीस साल की बचत। दस दस परसेंट के हिसाब से अगर उसकी सैलरी बढ़ रही हर साल, शुरुआत जो सैलरी थी वो पचास हज़ार थी, तो बीस साल में इस, इनका जो बचत करे इनने, इन्होंने, ठीक है ना, तो वो कितनी आ रही है, एक करोड़ अठहत्तर लाख नब्बे हज़ार छः सौ तिरानवे करीब। अगर आप इस नंबर को देखेंगे तो बीस साल के बाद हालात डरावने हो सकते हैं। क्यों? क्योंकि बीस साल की मेहनत से जो आदमी सिर्फ एक करोड़ सत्तर लाख ही जोड़ पाए, ठीक है ना, जोड़ पाया कोई आदमी ने एक करोड़ बीस साल में एक करोड़ सत्तर लाख ही जोड़ पाया। अगर आपके खर्चे फिक्स थे तो आपने अपना रहने का तौर तरीका भी नहीं बदला, शायद अपनी आकांक्षाओं जैसे गाड़ी, बंगला, घर वगैरह कुछ भी नहीं किया, खर्च वगैरह कुछ भी नहीं किया, तो आप एक करोड़ सत्तर लाख जोड़ पाएंगे, ठीक है ना। और रिटायरमेंट के बाद अगर आठ परसेंट की दर से आप बढ़ेंगे तो एक करोड़ सत्तर लाख के मोटे तौर पर आठ साल निकल जाएंगे, क्योंकि रिटायरमेंट आपका पचास साल की एज में हो रहा है और आपके जो खर्चे हैं वो तीस हज़ार रुपये तो शुरू में हो रहे थे, वो पचास साल के बाद भी तीस से मान लो तीस, अगर अपन पचहत्तर परसेंट करीब में अपन अपना खर्चा जो हो रहा है हर साल खर्चे का, पेमेंट का जो कहा जाए, छः लाख में अपन तीन लाख साठ हज़ार रुपये खर्च कर रहे थे, तो करीब करीब साठ परसेंट पैंसठ परसेंट करीब वो अभी भी रिटायरमेंट होने के बाद भी खर्चा तो वो लगा ही रहेगा, जितना खर्चा हो रहा है, आपकी सैलरी आए चाहे ना आए, वो तो खर्चा तो लगा रहेगा। तो अपन देखेंगे उस हिसाब से, ठीक है ना। अगर मोटे तौर में देख रहे हैं तो आठ साल में जो अपन ने सेव, जो अपन ने बीस साल में सेविंग करी, तो वो सेविंग का एक करोड़ जो सत्तर लाख रुपए है उसमें आठ साल तो आर, आपके आराम से निकल सकते हैं खर्चे के हिसाब से, अगर कोई काम नहीं करते हैं तो, ठीक है ना। अगर ठीक है, अब उदाहरण देखते हैं, अगर स्थिति को थोड़ी और बदलाव के साथ देखते हैं तो मान लीजिए बीस हज़ार रुपये नकद के रूप में नहीं रखा बल्कि इसे निवेश किया होता। अब अपन देखेंगे अगर इसको अपन ने जो एक करोड़ सत्तर लाख रुपए जो बचे हैं सामने वालों ने बचाया, अगर उसको किसी आदमी ने निवेश में निवेश नहीं किया होता, अपने सिर्फ बचत खाते में बस रखा होता, तो उसके जो चांसेस हैं, मतलब इन्फ्लेशन डेटा जो आता है, कहा जाए इन्फ्लेशन जो रहती है हर साल बढ़ती है, उसको वो कहा जाए काउंटर नहीं कर पाएगा। तो इसके लिए अगर अपन निवेश का चांस मतलब एक ऑप्शन चुनते हैं कि निवेश करते अगर उसी पैसे को बीस साल तक, तो कितना वो अमाउंट बनता।
ठीक है ना। तो अपन देखते हैं, अगर उदाहरण की स्थिति में देखें, अगर मान लीजिए बीस हज़ार रुपये को कहीं निवेश किया होता तो ऐसे में बारह परसेंट हर साल रिटर्न मिलता, ठीक है ना। nifty जो, अगर nifty के ईटीएफ में भी डालोगे तो बारह पंद्रह परसेंट का आराम से हर साल रिटर्न दे देता है nifty का ईटीएफ। मतलब टॉप फिफ्टी कंपनियों में आपने निवेश कर दिया, ठीक है ना। अगर किसी एक कंपनी में नहीं कर रहा है, टॉप इंडिया की टॉप पचास कंपनियों में अगर निवेश करना है किसी को तो nifty के ईटीएफ में आपको ख़रीदना पड़ेगा nifty के ईटीएफ के शेयर, ठीक है ना। तो वहाँ पे हर साल बारह से पंद्रह परसेंट रिटर्न आराम से मिल सकते हैं, जो बैंक से दुगने होते हैं, क्योंकि बैंक में अगर एफडी भी करोगे आप तो छः से सात परसेंट रिटर्न मिलते हैं, और जो nifty का ईटीएफ है वो आराम से हर साल बारह परसेंट से पंद्रह परसेंट का रिटर्न दे देते हैं, ठीक है ना। अगर बारह परसेंट के हिसाब से भी जोड़ेंगे बीस साल के हिसाब से, अगर उसी पैसे को जो आदमी ने निवेश नहीं किया और एक करोड़ सत्तर लाख रुपए जोड़ा बीस साल में, ठीक है ना, तो अगर उसको अगर बारह परसेंट के हिसाब से जोड़ेंगे, अगर investment किया होता तो बारह परसेंट के हिसाब से जोड़ेंगे तो वो पैसे को अपन देखेंगे, कैलकुलेट करेंगे, तो जो एक करोड़ सत्तर लाख जो उसके सामने वाले के निकल रहे थे ना बीस साल में, अगर निवेश कर दिया होता तो बारह परसेंट के हिसाब से वो कितने बनते पता है ना, चार करोड़ छब्बीस लाख रुपए बनते। चार करोड़ मतलब दोगुने और तीन गुने पैसे बन गए होते, ठीक है ना। मतलब जो पैसे हर महीने बचते हैं उसको निवेश करने में तेज़ रफ्तार होने चाहिए कहा जाए, और अच्छी खासी रकम के रूप में चार्ट में देखिए बीस साल के आपके पास एक करोड़ छिहत्तर लाख रुपए जो अपन सत्तर लाख रुपए बच रहे थे अगर बिना निवेश के, वो निवेश करने के बाद बारह परसेंट का रिटर्न मिलने के बाद वो चार करोड़ छब्बीस लाख रुपए जुड़ गए, तो करीब करीब ढाई गुना आपकी बचत हो गई, ठीक है ना कहा जाए। इसका साफ मतलब है कि रिटायरमेंट के बाद आपकी ज़िंदगी सुकून से कटेगी। मतलब अगर आप इसको रिटायरमेंट के बाद देखेंगे तो आपकी ज़िंदगी आराम से सुकून से कट सकती है, ठीक है ना। कैसे? अगर एक करोड़ सत्तर लाख आपने बीस साल में बिना निवेश किए कहा जाए जोड़े, ठीक है ना, अगर उसी को निवेश कर देते आप किसी भी बैंक, बैंक में तो कहा छः, छः सात परसेंट मिलती, मतलब परसेंटेज मिलता है, अगर उसी को stockmarket में इन्वेस्ट कर दिए होते आपने nifty के ईटीएफ में भी, तो बारह से पंद्रह परसेंट आराम से रिटर्न देता है। अपन बारह परसेंट के हिसाब से कैलकुलेट भी करते हैं तो करीब करीब वो ही एक करोड़ सत्तर लाख रुपए आपके चार करोड़ छब्बीस लाख रुपए बनते हैं। तो निवेश की ये ताकत होती है कहा जाए तो, ठीक है ना। अगर इन सब चीज़ों का पीडीएफ आपको चाहिए तो भाई WhatsApp channel, Telegram channel, WhatsApp group, Insta, Facebook सभी चीज़ से जुड़ सकते हैं, वहाँ पे मैं डाल दे दूँ, डाल दूँगा इसका और डालते रहता हूँ, ठीक है ना। तो अगर ये अपन को कंटेंट अच्छा लगा हो तो भाई लाइक और शेयर ज़रूर कर दें और सभी लोग कमेंट करके बताएँ कि अगला वीडियो जो है मैं किस चीज़ के बारे में बताऊँ और किसके बारे में मतलब वीडियो को आगे इंक्लूड करूँ, वो नेक्स्ट वीडियो किस चीज़ के बारे में बनाऊँ। और अगर कोई स्टॉक आपको जानना हो 2024 में कि कौन से स्टॉक में अपन investment करें तो उसके लिए मैसेज कर सकते हो, तो मैं आपको एक अच्छा खासा वीडियो और एक अच्छी कंपनी बताऊंगा और ऐसी कंपनी बताऊंगा जो 12-15% का रिटर्न नहीं, एक साल में करीब 50 से 70% का रिटर्न आराम से दे सकती है, ऐसी कंपनी बताऊंगा और बहुत अच्छी कंपनी बताऊंगा। तो भाई अब अपनी वाणी को यहीं विराम देते हैं और सभी लोग लाइक और शेयर ज़रूर कर दें और हमारे टेलीग्राम, व्हाट्सएप ग्रुप सभी इन सब चीज़ों से ज़रूर जुड़ जाएं, जिससे कि आपको ऐसी और ऐसी बहुत सारी चीज़ें आपको वहाँ पर मिलेंगी जो मैं कई बार यूट्यूब में हर एक मतलब हर चीज़ का वीडियो नहीं बना सकता, उसको मैं Telegram channel, WhatsApp group, WhatsApp channel, Facebook, Insta इन सब में डालते रहता हूँ, ठीक ना। तो इन सब चीज़ों से जुड़ के क्या है, काफ़ी चीज़ों का आपको नॉलेज होगा और निवेश के भी कई स्टॉक जो है मैं उसमें डाल देता हूँ, कई बार वीडियो नहीं बना पाता तो मैं डायरेक्ट उसमें व्हाट्सअप चैनल में बता देता हूँ कई बार, ठीक है, टेलीग्राम चैनल, इन सब चीज़ें जुड़ जाएंगे तो आपको बहुत सारा, आपको कहा जाए तो बहुत सारी चीज़ों का नॉलेज हो जाएगा और बहुत सारी चीज़ मैं बताऊंगा जिसके बारे में आपको काफ़ी कुछ नॉलेज मिलेगा। और investment क्या है, कैसा है, कब करना चाहिए, कौन से मतलब किस लेवल में करना चाहिए, किस कंपनी में करना चाहिए, वो सब चीज़ मैं बताऊंगा। तो सभी लोग जुड़ जाएं इन सब चीज़ों से। ओके, थैंक यू. सभी लोग लाइक कर दें भाई।